इसका क्या फ़ायदा है? What is the benefit of this? Good morning. तो ये एक स्टोरी है एक स्पिरिचुअल गुरु के बारे में जो कि हर डेली जो है भगवत गीता के लेसन्स देते थे अपने डिसाइपल्स को, और उनके जो हैं डिसाइपल्स बड़े खुश होते थे जब वो जाते थे। जब वो वापस आते थे तो हमेशा ना वो दुखी दिखाई देते थे। तो सेशन की शुरुआत में तो at the time and he would begin, he would always find कि भी ये लोग थोड़े से परेशान दिख रहे हैं, और जब वो जाते थे तो बड़े शांत और बहुत अच्छे मन से जाते थे। तो ये देख करके उनके स्टूडेंट ने एक बार उनसे पूछा कि आ, कि गुरुजी एक चीज़ बताइए, ये हम जो डेली हम लेसन्स दे रहे हैं इसका क्या फ़ायदा है, इसका क्या बेनिफिट है? अ, क्योंकि आप आज जो बोल रहे हो इनको अच्छा लगता है, बट जब ये कल वापस आते हैं तो ये फिर से परेशान होते हैं। तो जो भी आप पढ़ा रहे हो या जो भी आप सिखा रहे हो उसका कोई लास्टिंग बेनिफिट नहीं है। तो जो गुरु थे उन्होंने कहा कि अच्छा, तुम्हें ऐसा लगता है कि इसका कोई लास्टिंग बेनिफिट नहीं है, बट चलो इसका ना एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट करते हैं। अ, सामने ना एक ये कोयले की टोकरी है, खाली टोकरी है, एक बार ज़रा इसको लेके आओ। तो कोयले की टोकरी लेके आया, बड़ी गंदी थी, अंदर से एकदम काली आली हुई हुई थी। और अ, उसने कहा कि इस, मुझे ना इसमें पानी भर के लाओ, ये सामने जो नदी बह रही है, अ, जाओ और इस पे ना पानी भर के लेके आओ। <laughs> तो स्टूडेंट ने कहा सर क्या बात कर रहे हो आप गुरुजी, ये तो पानी निकल जाएगा। कहते नहीं ट्राई तो करो। तो जो स्टूडेंट है वो गया और नदी के पास गया, उसने उसमें पानी भरा, जैसे ही लेके आए तो वो उसमें तो बहुत बड़े बड़े छेद थे और सारा का सारी पानी निकल जाता था। तो उसने दो तीन बार ट्राई किया और अल्टीमेटली थक हार के वापस आया, कहता गुरुजी ये देखो मैं पहले ही कह रहा था <laughs> इससे पानी नहीं ला सकते, इसमें बहुत सारे छेद हैं। तो गुरु ने कहा कि ये ना मैंने तुम्हें पानी भरने के लिए नहीं भेजा था, बट तुम एक चीज़ को ध्यान दो कि अब टोकरी को देखो, तो क्या ये टोकरी पहले से साफ़ है कि नहीं है? तो कहा हाँ टोकरी तो काफ़ी साफ़ हो गई, मैंने तीन चार बार ट्राई किया। तो कहते हैं यही बेनिफिट होता है सत्संग करने का। तो जो हम ये सत्संग करते हैं और डेली जो उपदेश मैं इन्हें बताता हूँ, सेम नॉलेज को मैं अगर बार बार भी बताता हूँ तो होता क्या है कि एक बार में लोग नॉलेज को नहीं समझ पाते, नहीं एब्जॉर्ब कर पाते, बट जब वो डेली सुनते हैं तो उनके अंदर जो है आप, उनका मन जो है साफ़ हो जाता है, ठीक है ना। तो ये जो मैं भी कई बार स्टोरीज बनाता हूँ तो मुझे लगता है कि मैं बनाए जा रहा हूँ, बनाए जा रहा हूँ और पता नहीं इसका फ़ायदा भी हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो मेरे को भी यही रियलाइजेशन होती है कि ये जो चीज़ें हैं ना, अगर डेली जैसे हम लोग नहाते हैं, हम कहते हैं एक बार नहा लिया तो काम नहीं चलेगा, इसी प्रकार से जो है एक बार आप लोगों ने स्टोरी सुन ली तो काम नहीं चलेगा, ये मोटिवेशन हमें रोज़ चाहिए। तो चाहे आप वो मेरी स्टोरी सुने, चाहे आप कुछ और सुने, कोई अच्छी बहुत अच्छा अच्छा ज्ञान अवेलेबल है, बहुत सारे अच्छे टीचर्स अवेलेबल हैं, तो हमें अपने आप को ना कंटिन्यूसली मोटिवेट करते रहना पड़ता है, तो उसके अंदर जो है हम पीछे नहीं हट सकते हैं, राइट। तो गाइज़ आज की एक छोटी सी एक अमेजिंग Tech Tip मैं आपको बताता हूँ। तो कई बार ऐसा होता है कि हमारा फ़ोन गुम गया, तो उसके अंदर में ना ये एंड्रॉयड फ़ोन्स के लिए भी है और ये एप्पल के लिए भी है। तो इसमें आप एक अगर एंड्रॉयड फ़ोन है तो आप सिंपली ये लिख सकते हैं फाइंड माई फ़ोन।
और ये देखिए यहाँ पे जो पहला लिंक आ रहा है इस पर क्लिक किया मैंने। तो देखिए जो मेरा फ़ोन है मैं उसी अकाउंट से लॉग्ड इन हूँ। ऑफ कोर्स आपको उसी अकाउंट से लॉगिन करना पड़ेगा जो आपके फ़ोन पर डला हुआ है। तो उस पर लॉगिन करने के बाद अब आप देखेंगे कि ये इसने एक तो लोकेशन दिखा दी कि मैं कहाँ पर हूँ। फिर ये देखिए यहाँ पे मैं सा देखिए ये मैं साउंड प्ले कर सकता हूँ और आप ये देखेंगे कि देखिए मेरा फ़ोन अभी ऑफ है, मतलब फिर भी ये साउंड प्ले हो रहा है। तो you know कई बार जैसे आपका फ़ोन घर में ही आप रख के भूल जाते हैं तो आप इस तरह से रिंग कर सकते हैं अपने लैपटॉप से और इसको फिर सिक्योर भी कर सकते हैं, ठीक है ना। आप सिक्योर कर सकते हैं, लॉक कर सकते हैं इसको, अगर खो जाए तो आप इरेज भी कर सकते हैं। तो ये बहुत ही अमेजिंग वो है। और इसी प्रकार से अगर आप, आपका आईफोन खो गया तो आप सिंपली आईफोन फाइंड टाइप कर दीजिए, तो ये देखिए आई क्लाउड का आ जाएगा और यहाँ पे आप अपने आई क्लाउड अकाउंट से साइन इन कर सकते हैं। यहाँ पे आपकी जो भी डिवाइस हैं आप उनको लोकेट कर सकते हैं, राइट। तो the same thing you can do for iPhone as well as for iCloud. आपको अपना यूज़र नेम पासवर्ड डाल के इसमें प्रोसीड करना होगा। आई होप कि ये Tech Tip कहीं ना कहीं ज़रूर काम आएगी, क्योंकि ये डिवाइसेस तो अक्सर खोते रहते हैं, घर में ही गुम जाते हैं कि किधर रख के भूल गए। तो look forward to seeing you you know again with another amazing story.